हजरत ताजुद्दिन बाबा का जनम दिन गुरुवार को ताजाबा सहितपूरे शहर में सादगी के साथ मनाया गया बाबा के दरबार में मथ्था टेकनिक लिए श्रद्धालूं का सैलाब उमर पड़ा ताजाबाद परिसर आकरशक रोशनाई से जगमगा उठा इसी श्रंकला में सीताबडी वैपार संकूल ओनर्स एसोसियेशन की और से शुकरवार को लंगर का आयूजन किया गया जिस दोरान कोरोना के सभी नियमों का पालंग किया गया हजरत बाबा ताजोद दिन ओलिया का जनम दिन हर वर्ष बड़े ही धूमधाम से शेहर भर में मनाया जाता है ताजाबाद साइत शेहर के कई इलाकी रोशनाई से जगमगा उठते हैं जगा जगा लंगर का आयूजन किया जाता है इस श्रंकला में शुक्रवार को सीता बड़ी वैपार संकूल ओनर्स असोसियेशन की और से लंगर का आयूजन किया गया इस अफसर पर बात करते हुए असोसियेशन के सेकेटरी नरेश्वाज जेर पोर्ट ने कहा कि पिछले दस वर्षों से हम इस लंगर का आयूजन कर रहे हैं प्रतिवर्ष 20-25,000 लोग यहां खाना खाते हैं लेकिन कोरोना के कारण छूटे पैमाने पर हम इस चीज का आयूजन कर रहे हैं यह जो कारिकरम है बावत आजूद दिन सरकार का जनम दिन उस्सो जो हम लोग मना रहे हैं पिछले 10 साल से यह प्रतिवर्ष कम से कम 20-25,000 लोगों को हम लोग भोजन दान का कारिकरम करते हैं यहां पर लेकिन अपि पिछले 2-3 साल से कोरोना प्रोटकाल को देखते हुए उसके नियम के तहट हम लोग यह कारिकरम को संचित रूप में कर रहे हैं जिसे की स्थवा सोसल डिश्टेशन का ख्याल रखते हुए और मास्वास का सब देखते हुए यह कारिकरम को हम एक छोटे से रूप में मनाए रहे हैं इस वर्ष यह कारिकरम हमारा सीता बड़ी वापर संकुल दुकांदार ओनर्स असोशेशन हमारे मित्रे उनके यह हमारे इसके अध्यक्षे, इसके कॉंप्लिक्स के और हम लोग सब हिंदू, मुसलिम, सब भाई लोग मिलकर एक सद्भावना के रूप में यह कारिकरम को मनाते हैं बता दे कि हिंदू, मुसलिम साथ मिलकर इस लंगर का आयूजिन करते हैं कैमरे परसन माइकल के साथ दिशा ट्वाब, बीसीन न्यूस नागपूर।